में समझने चाहिए, समय, पैसा और मनुष्य बल की बचत ये तो आज के वक्त की जरूरत है और इसी कारण हमारे साथ है विजय इंजिनेरिंग एंड मशिनरी कमपनी का प्रसिद्ध तंत्रक्यान इसी अत्याधुनिक तंत्रका संकल्प लेकर बहुत से किसान आज विकास पत पर चल रहे है किसान, क्रिशी महाविद्याले के चात्र या खेट से संबंदित हरे घटकों से विजय ने आत्मियता का नाता जोड़ा है अब यही देखिए ना, क्रिशी महाविद्याले के बहुत से चात्र यहाँ प्रशिक्षन लेने के लिए आते हैं उन्हें यहाँ विजय इंजिनिरिंग एंड मशिनरी कमपनी की तरफ से निश्शुल्क सेवा दी जाती है कोई भी यंत्र खरीदते समय हमारे सामने बहुत बढ़ी समस्या होती है तो उस यंत्र की मरम्मत और देखभाल की लेकिन विजय के यांत्रिक साधनों के बारे में ये सवाल पैदा ही नहीं होता मशूर फार्म मशिनरी सेंटर के विशेश मेकैनिक्स को बुला कर जिन्हें स्वयम रोजगार की आवश्शक्ता है ऐसे लोगों को तीन से पाश दिनों का रिपेरिंग ट्रेनिंग दिया जाता है आगे चलकर किसानों के लिए सर्विस कैम्स लगाने का भी कमपनी का विचार है विजय इंजिनेरिंग एड मशिनरी कमपनी से मिलने वाली विक्री पश्चात सेवा ये भी किसानों की आत्मियता का विशे है मशिनरी चाहे जो भी हो विजय के पास है घर तक सेवा पहुचाने की व्यवस्था आपकी सहायता के लिए यहां के कर्मचारी हर वक्त उपलब्ध रहते है किसान भाईयो आज विज्ञान युग में पारमपारी खेती को तंतर की जोड़ देना आवश्यक है फिर भी यांतरी की करण के बारे में हमारे मन में कुछ आशंक आये रहती है क्या हम कर पाएंगे ऐसा? लेकिन विजय इंजिनरिंग एंड मशिनरी कमपनी के ये साधन, उनकी क्षमता, काम करने का तरीका, खर्चा और इस्तमार इन सब बातों का विचार करने पर हम समझ सकते हैं कि ये बहुत आसान है इतना ही नहीं ये हमारे लिए ही बना है यांतरी खेती कोई कठिन काम नहीं है बल्कि विजय के साधनों से ये हमारे नियंतरन में है इन साधनों की खरीदारी और जरूरत पढ़ने पर मरब मत अब बिल्कुल आसान है लेकिन ऐसा होते हुए भी सवाल उट्टा है कि इन साधनों के लिए हम अनुदान के अधीम क्यों रहे अनुदान हमारी सुविधा है जरूरत नहीं लेकिन ऐसे अनुदान के लिए हम सालों साल राह देखते रहते है और फिर हमारी खेती ऐसे तंत्रों से वंचित रहती है मजदूरी के दाम बढ़ते जाते है और प्रगती के बिना हमारे पैर अधोगती की तरफ फिसलते जाते है सोचिए, विजय के साधनों से खेती में मिलने वाला मुनाफा अनुदान से कितना ज्यादा है तो फिर यह हमारी बर्बादी क्यों है? हमारी खेती की यह जरूरत है और इस जरूरत की पूर्ती आज ही होनी चाहिए क्योंकि विजय इंजिनिरिंग एन्ट मशिनरी कंपनी का यह अत्याधुनिक तंत्रज्ञान है हर खेती के लिए, खेती की प्रगती के लिए विजय झाल झाल झाल